दोस्तों, बात आज से लगभग अड़तीस साल पहले की है। 26 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को बेंगलुरु में फिल्म कुली के एक स्टंट सीन की शूटिंग के दौरान चोट लगने से अमिताभ बच्चन की हालत इतनी गंभीर हो गई थी कि बड़े-बड़े डॉक्टर्स ने भी हाथ खड़े कर दिए थे। जब उनकी हालत गंभीर होने की खबर पूरे देश में फैली तो लोगों की सांसें अटक गईं। पूरा देश जिस कदर गमगीन था, आज उसकी कल्पना करना भी मुश्किल है। क्या था कुली का वो हादसा, आइए विस्तार से जानते हैं। अमिताभ बच्चन जुलाई उन्नीस सौ बयासी में कुछ दिनों से लगातार बेंगलुरु में कुली फ़िल्म की शूटिंग कर रहे थे। कुछ दिन बाद अमिताभ ने मुंबई से अपनी पत्नी जया बच्चन और बच्चों श्वेता और अभिषेक को भी वीकेंड पर अपने पास बेंगलुरु बुला लिया। हर रोज़ की तरह 26 जुलाई को भी अमिताभ जब शूटिंग के लिए निकले तब कोई नहीं जानता था कि आज का दिन अमिताभ बच्चन की दुनिया ही बदल देगा। फिल्म के एक फाइट सीन के अनुसार खलनायक बने अभिनेता पुनीत इस्सर को अमिताभ के पेट में घूसा मारना था। कैमरा एक ऐसे एंगल पर था कि अमिताभ ने पुनीत से कहा, पुनीत तुम्हें मेरे पेट को छूना होगा, नहीं तो सीन नकली लगेगा। रिहर्सल में यह सीन आसानी से हो गया, पर टेक में कुछ ऐसा हुआ कि बोर्ड पर पटकनी खाकर अमित जी उछलकर पुनीत की तरफ आ गए और पुनीत का पंच उनको छूने के बजाय जोर से लग गया और वे दर्द से कराह उठे। सीन ओके हो गया, लेकिन अमिताभ को दर्द इतना हो रहा था कि वो बड़ी मुश्किल से झुककर एक कुर्सी तक पहुंचे। जब दर्द कम नहीं हुआ तो वो वहीं पर एक तरफ जाकर लेट गए। तब तक किसी को एहसास नहीं हुआ कि अमिताभ के साथ इतनी बड़ी दुर्घटना घटी है। जब दर्द ठीक नहीं हुआ तो अमित जी ने डायरेक्टर मनमोहन देसाई से कहा कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। मनमोहन देसाई ने उन्हें छुट्टी दे दी। उनसे कार लेकर अमिताभ होटल के लिए रवाना हो गए। होटल पहुंचते ही वे बेड पर गिर गए। बस अंदर इतनी हिम्मत बची थी कि वे जया जी से बोल पाए कि मुंबई से मेरे निजी चिकित्सक डॉक्टर शाह को तुरंत बुलाओ और बच्चों को वापस घर भेज दो। अमिताभ की खराब हालत देख जया बच्चन विचलित हो उठी। जया ने अपने स्टाफ के साथ बच्चों को मुंबई भेज दिया और मुंबई में अपने देवर अजिताभ को फ़ोन पर सारी बात बताई और सुबह ही डॉक्टर को साथ लेकर बेंगलुरु आने को कहा। इधर रात में मनमोहन देसाई ने वहां के दो डॉक्टर बुलाकर भी अमिताभ बच्चन को दिखाया, लेकिन डॉक्टर दर्द की गोली और इंजेक्शन देकर चले गए कि कोई खास बात नहीं है, दर्द ठीक हो जाएगा। लेकिन अमिताभ रात भर करीब बेहोशी जैसी हालत में दर्द से कराहते रहे। सुबह 27 जुलाई को उनके छोटे भाई अजिताभ मुंबई से डॉक्टर शाह को लेकर बेंगलुरु पहुंच गए। वो अपने साथ एक्सरे की एक पोर्टेबल मशीन भी लाए थे। उन्होंने एक्सरे किया, लेकिन अमिताभ के लिए हिलना भी मुश्किल हो रहा था। तब डॉक्टर शाह ने स्थानीय डॉक्टर से सलाह करके अमिताभ को वहां के सेंट फिलोमिना अस्पताल में भर्ती करा दिया। तब तक ये समाचार पूरे देश में फैल गया। ये सब तो हो गया, लेकिन अमिताभ की बीमारी किसी को पूरी तरह समझ में नहीं आ रही थी। उधर अगले दिन तक तो अमिताभ बच्चन की दुर्घटना का ये समाचार इतना फैला कि उनके प्रशंसक बेचैन हो गए। कोई अमिताभ की इस दुर्घटना को सुनकर सहमा हुआ था तो कोई रो रहा था तो कोई बिलख रहा था। जुलाई उन्नीस सौ बयासी तक अमिताभ बच्चन अपनी जंजीर, अभिमान, चुपके चुपके, हेरा फेरी, दीवार, शोले, दो अनजाने, कभी कभी, अमर अकबर एंथोनी, परवरिश, डॉन, त्रिशूल, मुकद्दर का सिकंदर, लावारिस, नसीब, सत्ते पे सत्ता और नमक हलाल जैसी कई सुपर हिट जुबली फिल्म देने के कारण देश के सबसे बड़े सुपरस्टार बन चुके थे। इधर अस्पताल में अमिताभ की बिगड़ती हालत देख सभी परेशान थे। अमिताभ बेहोशी वाली हालत में लगातार दर्द से तड़प रहे थे। उन्हें सांस लेने में भी काफ़ी तकलीफ हो रही थी। हालात कुछ ऐसे लग रहे थे कि वो कभी भी कोमा में भी जा सकते थे। तब सभी ने यह फैसला किया कि अमिताभ को शाम की फ्लाइट से मुंबई ले जाया जाए। तभी पता चला कि अस्पताल में सर्जरी के लिए विख्यात यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर आए हुए हैं। वो इतने मशहूर और सम्मानित थे कि उन्हें father of urology in India भी कहा जाता था। डॉक्टर भट्ट किसी अन्य रोगी के लिए ऑपरेशन थिएटर में जाते, उससे पहले ही जया बच्चन ने उनके पास पहुंच उनसे गुजारिश की कि वो अमिताभ को भी ज़रा देख लें। वो इसके लिए सहमत हो गए। उन्होंने अमिताभ की चोट वाली जगह की सूजन और उनकी हालत देखने के बाद उनका एक्सरे देखा तो उनकी आंखें खुली रह गईं। उन्होंने जोर से कहा, इनको इसी वक्त ऑपरेटिंग टेबल पर ले जाओ, नहीं तो शाम की फ्लाइट से आप इनकी डेड बॉडी लेकर जाएंगे। दरअसल अमिताभ की इसी सर्जरी के बाद पहली बार पता चला कि उनकी आंत फट गई है, जहर पूरे पेट में फैल चुका है और अब वो शरीर के दूसरे अंगों पर हमला कर रहा है। इस ऑपरेशन से इतना तो हो गया कि उस समय अमिताभ के सिर पे मंडराता मौत का खतरा कुछ समय के लिए टल गया, लेकिन फिलोमिना अस्पताल में सीमित सुविधाएं थीं, इसलिए डॉक्टर भट्ट, डॉक्टर अंथनी और डॉक्टर शाह ने अमिताभ को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में शिफ्ट करने का फैसला किया।
उधर अमिताभ की जैसी हालत थी, उसे देखते हुए उन्हें मुंबई शिफ्ट करना भी जोखिम का काम था। तब एयर एंबुलेंस की व्यवस्था नहीं थी। चार्टर्ड प्लेन में भी ले जाने में भी कई समस्याएं थीं। इसलिए यश जौहर और जया बच्चन ने इंडियन एयरलाइंस के उच्च अधिकारियों और मंत्रालय तक से बात की। इसके बाद इंडियन एयरलाइंस में विमान के आगे के हिस्से से बिजनेस क्लास वाली सीटों की तीन पंक्तियां हटाकर वहां मिनी आईसीयू जैसी व्यवस्था कर दी गई। तब वहां एक स्ट्रेचर पर अमिताभ को लिटा दिया गया। विमान 31 जुलाई की रात करीब एक बजे बेंगलुरु से उड़ान भरकर जब रात तीन बजे के बाद मुंबई पहुंचा तो वहां मूसलाधार बारिश हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद अमिताभ की एक झलक पाने के लिए वहां लोगों का हुजूम खड़ा था। एयरपोर्ट पर भीड़ को देखते हुए अमिताभ बच्चन के स्ट्रेचर को एक फूड सर्विस कैरियर में रखकर चुपचाप बाहर ले जाया गया। फिर एक एम्बुलेंस अमिताभ को लेकर तड़के ब्रीच कैंडी पहुंची। अमिताभ के ब्रीच कैंडी पहुंचने पर उनकी मां तेजी बच्चन और बाबूजी हरिवंश राय बच्चन भी अपने मुन्ना को देखने के लिए घबराए हुए अस्पताल पहुंच गए थे। अमिताभ आईसीयू में बेहद गंभीर हालत में थे। अमिताभ की बंगलुरु में जो सर्जरी हुई थी उस जगह रक्त स्राव हो रहा था। अमिताभ की एक और सर्जरी की गई, लेकिन अमिताभ की आंत से खून बहने का सिलसिला चलता रहा, जिससे उनके शरीर में खून की बेहद कमी हो गई। उन्हें करीब 60 यूनिट खून चढ़ाया गया। इधर डॉक्टर्स के प्रयासों के बाद भी 2 अगस्त को अमिताभ का बीपी और पल्स ज़ीरो हो गया। ये देख डॉक्टर्स ने उम्मीद छोड़ दी। यहाँ तक जया को भी बोल दिया कि अब कोई उम्मीद नहीं है, आखिरी बार अमिताभ को जाकर देख लो। देखते देखते अमिताभ क्लिनिकली डेड हो गए। ये देख वहां कोहराम मच गया। लेकिन तभी डॉक्टर उड़वाड़िया ने एक आखिरी उम्मीद के रूप में एक दवाई के ओवरडोज के रूप में अमिताभ को कुछ इंजेक्शन दिए। कुछ समय बाद जया ने देखा अमिताभ के पैर के अंगूठे में कुछ हरकत हुई। ये देखकर वो खुशी से चीखी। इससे डॉक्टर्स की पूरी टीम जोश में आ गई। अमिताभ को होश आने के लिए सभी जोर जोर से चिल्लाने लगे। कुछ ही पल बाद अमिताभ ने आंखें खोल दी। वो सभी को विस्मय भरी नजरों से देखने लगे। इससे सभी के मुरझाए रोते बिलखते चेहरे खिल उठे। उस दिन 2 अगस्त को करीब 11 मिनट तक क्लिनिकली डेड होने के बाद अमिताभ की सांसें फिर लौट आईं। इसलिए तभी से उस दिन को अमिताभ का पुनर्जन्म दिवस माना जाता है। था दोस्तों, तो ये थी अमिताभ के पुनर्जन्म की कहानी। धन्यवाद।